इमान का अंदाजा, पेगाम नमबर नो, इमान का दर्जा सोम रोमियो बारबाब तीन आए, मैं उस्तुफीक की वज़ा से, जो मुझको मिली है, तुम में से हर एक से कहता हूँ, कि जैसा समझना चाहिए, उससे ज्यादा कोई अपने आपको न समझे, बलकि जैसा खुदा ने हर एक को अंदाजा के मौफिक एमान तक्सीम किया है, एतदा के साथ अपने आपको वैसा ही समझे। चीन, जापान, पाकिस्तान, इंडोनेशिया, फिल्पाइन, ताइवान, इंडिया, मंगोलिया, मिसर, इसराईल और मकामी अबादत खानों के मेंबरान, जो गुरी दुनिया में इंटरनेट और टेलिवियन की खिदमात मुलाहिशा करते हैं। इससे पहले कि मैं खादिम बनता, मैंने रोज़ रखे और दौा करने के लिए बहुत से पहाड़ी मकामात का दौरा किया। खुशूसां इसलिए कि मेरे पास्टर साहब चर्च में दौा के दौरान मेरा चिलाना पसंद नहीं करते थे। तिया मुझे उन दौाई या पहाड़ों पर जाना पड़ा। एक दिन पूरे मुझे से बहुत से पास्टर एक पहाड़ पर दौा करने के लिए जमा थे और मैंने उनकी गुफ्तगू सुनी। गुफ्तगू का मौदू था कि क्या खुदा के फर्दंद उसके दखस आखकामात पर अमल करने के लाइक हैं या नहीं। आपका क्या ख्याल है कि नतीजा क्या था उन्होंने नतीजा ये निकाला कि आदमी दस आखकामात पर पूरी तरह अमल नहीं कर सकते। मुझे उनकी गुफ्तगू सुनने पर बड़ा अफसोस हुआ। मैंने सिर्फ एक आम एमानदार होते हुए दस आखकामात पर अमल किया था लेकिन वो ऐसी बातें खादिम होते हुए कर रहे थे। मैं समझना सका कि वो किस तरह ऐसा सोच सकते हैं। पहला थसलने कियों चार बाब तीन आएद कहती है चुनाचे खुदा की यही मर्दी है कि तुम पाक बनो। मती पांच बाब 48 आएद भी कहती है बस चाहिए कि तुम कामिल हो जैसा तुम्हारा आसमानी बाब कामिल है। हमारे लिए खुदा की मर्जी यही है। यह हम गुनाहों को निकालें और कामिल और पाक हो जाएं। लिए हमें ऐसा करने का हुकम नहीं देता जो हम ना कर सकें। खुदा हमें ये करने का होकम इसलिए देता है तो कि हम इमान के साथ उसकी ख़ुद्रत से ये कर सकते हैं, हाला कि हम अपनी काबलियत से नहीं कर सकते हैं, खुछुसां पुराने एहतनामा की तरह नहीं, रुछुलकुलस हमारे दर्मियान सकूनत करता और हमें एक उवत बख्रुदा Jenna करने के कोशचे करते हैं, लेकिन वो अपने दिल को पाख नहीं कर सकते, वो येमान के दर्ज़ा दॉम पर तरक्की नहीं wireless तरकी नहीं करते, जिस तरह अगरचे वो खुदा ये काधरिय मंद्लिक पर इमान रखते हैं, वो उसके उमानिक बम्द्रिवात तो खुदा हमारे इमान के मताबिक हमें ताकतवर काम दिखाता है। लेकिन अगर इमानदार का इमान तरक्की नहीं करता और इमान के दर्जा अवल यदों पर रुख जाता है। तो खुदा इमान के अंदाज़ा से बढ़कर काम नहीं कर सकता। लेकिन आपने इन पैगामाद के वसीला खुदा की बाबत सीखा है आपको सिर्फ वही गुना नहीं निकालने चाहिए जो अमलन किये हूँ बलकि अपने दिल में से गुनाहगार खस्रत को भी निकालना चाहिए अप जानते हैं कि आपका एमान गुराहों को नकालने के लिए बढ़ रहा है पैगामाद को सुनने के बाद आप जिसकदर अपने आपको तबदिल करते हैं खुदा का कलम जो ज़िदा और मतर्क है आपकी जिakte काम करेगा ताकि आप खुदा के हैरतंगे इसकामों का तजर्बा करने के काबिल हो सके। फिर आप खुदा का इनकिशाफ कर सकते हैं जो कादर मुतलिक और आलिम अलगाइब है और आप उसको जलाल दे सकते हैं जो अपने बच्चों को बरकत देता है। मैं उमीद करता हूँ कि आज पेश किये गए पैगाम के जरीए आप अपने एमान का मौइना कर सकते हैं और बहुत जल्द एमान के बुलंद दरजात पर जा सकते हैं। उम्चे इमान के इमान के अंदाजा का नौमा आज आएज मैं इमान के दरजा सौम की वाबत बात करूंगा जो पिछले इजलास से जारी है। मैंने आपको इमान के दरजा सौम बधाया था जो कलाम पर अमल करने का दरजा है। दर्जा दूम अमल की कोशिश का दर्जा है, और दर्जा सूम हकीकत में अमल करने का दर्जा है. जब आप रूह अमल करने के लिए इमान पालेते हैं, जो राई के दाने की मानिज़ छोटा है, जो बोया गया था, आप एमान के दर्जा अवल पर मसीही जिन्दी की शुरुआत करते हैं, बीच उगेगा और नेशन उमा पाएगा, ताकि आप अमल करने के लिए इमान आप एमान में बढ़ते हैं, दर्जा दूम जहाँ आप कलाम पर अमल करते हैं, और दर्जा सूम जहाँ आप हकिकतन कलाम पर अमल करते हैं, इनमें बेहत फर्क है, दर्जा दूम तक आप कलाम पर अमल करने की कोशिश करते हैं, लेकिन चुके आप पूरी तरह उस पर अमल तो ऐसे लगता है कि आप दोनों यानि दुन्यावी चीज़ें और कलीसियाई और खुदावद की चीज़ें भी रखते हैं लेकिन दरजसों पर आपके काम और आमाज तब्दी हो जाते हैं। आप अपनी रोजमरा जिन्दगी में नूर और नमक बन जाते हैं। चुनाचे आ जड़ाई नहीं करते हैं बलके उसे खामोशी से बरदाश कर लेते हैं। अगर आपके सामने मजाहमत के पहार भी हों, आप मुश्टेल या मायूस नहीं होते बलके खुश होने और शुकर अदा करने की कोशिश करते हैं। इस दुनिया में जहां हर कोई अपना फायदा आप दूसरों का फायदा ढूंड़ते और तमाम लोगों की खिद्मत करने की कोशिश करते हैं। इस तरह दरजसों से तालुक रखने वालों को दुनियादार लोग भी कह सकते हैं कि जब से ये खुदा पर एमान लाया है, तब से मुख्तलिफ हो गया है। आपको अपने इ अगर वो आपके मुख्तलिक कहें कि वो खुदा पर इमान रखते हुए ऐसा कैसे कर सकता है, आप दरजसों पर पहचाने नहीं जा सकते। लेकिन इस तरह अमल करने के लिए आपको खुदा का किलाम सिर्फ मालूमाती तोर पर नहीं जानना चाहिए, बलकि आपको इसके मान नहीं अपने दिल में समझने चाहिए, आपको अपने दिल में वाज़ तोर पर समझना चाहिए कि आप खुदा के कलाम की फर्मा बरदारी करते हैं तो तब वो आपको बरकत देता है और आपको संभालता और मैफूस करता है, वो आपके साथ इस सब्सक्त तक रहता है कि नाजरीन जब तक आपको दिल में एहसास नहीं होता, आप अपने दिल में जड़ जिहत रखते हैं, चुनाचे आप मेंसे बहुत सारे कहते हैं कि जब आप एमान के दर्ज़दों पर होते हैं, तो बड़ा बोचल महसूस करते हैं, शराब नोशी और सिक्रन नोशी से बाज रहना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि अभी जब आप पूरी तरह दुनियादारी में हैं, उसे इस्तमाल करना पसंद करते हैं, आप उसको माना चाहते हैं, जो आपको घुसा दिलाता है, लेकिन आप कुवत बरदाश ना रखने के मुतालिक एहसास जर्म महसूस करेंगे, और तब हम बरदाश करने के काबिल ना होते हुए गुनाह कर देते हैं, तो रुह लकुदस आप में आहे भरता है, चुनाचे आपका दिल दोबारा मुसीबत में आ जाता है, आप जानते हैं, आप जानते हैं, लेकिन आप बहुत ज्यादा मुश्किल की हकीकत महसूस करते ह चुनाचे आप इमान के साथ जाके बाद दीगरे मुश्किलाथ को घुजारना मुश्किल महसूस करते हैं, लेकिन अगर ची ये मुश्किल है, क्योंकि आप जानते हैं, और ऐसा करने से आप आसवान पर जा सकते हैं, पस आप कलाम पर अमल करने की कोशिश में लग जाते है जब आम इस तरह एक खास लम्हे से उस पर अमल करने की कोशिश में लग जाते हैं आप खुदा के कलाम के मानी को समझ जाते हैं और आप अप्रे दिल में ये एतकाद रख सकते हैं कि खुदा के कलाम के साथ चलना बावरकत है ये दरजसों की इफटदा है एमान के दरजसों में खुदा की कलाम पर अमल करना ज्यादा फित्री और ज्यादा आदतन हो जाता है बेशक जिस तरह उजश्टा इजास में बाज़ किया गया था कि दरजसों पर भी आपको जिस्वानी चीरों के खिलाफ जद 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 करना ही है चुनाचे आप इसे मुश्किल महसूस कर सकते हैं लेकिन इन कोशिशों में भी दरजदों वाले शक्स से बहुत मुख्तलिफ है जो जिस्वान के कामों के खिलाफ जद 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 करता है फ़सुशन अगर आप दरजसों का साच पीसद हासिल कर लेते हैं और इमान की चटान पर खड़े हो सकते हैं तबाव की ज़्यादा अतर गुनाहकार खस्रते निकल जाती हैं चुनाचे कलाम पर अमल करने को मुश्किल नहीं समझेंगे आप सिर्फ गुराई को परदाश करने और उसे बाहर निकालने की कोशिश करतें बलके आप अपने दिल में से गुनाहकार खस्रतों को निकाल सकते हैं पस आप कोई बदी नहीं दिखाते अगर्चे आप दरज़ास हों पर जाते हैं जहां आप अपने दिल में समझे सकते और कलाम पर अमल करने की कोशिश कर सकते हैं आपकी मसी ही जिन्दगी मुश्किल नहीं रहेगी, बलके इसके बरक हर एक दिन खुशी भरा होगा मैं आपको एक मिसाल देता हूँ बॉक्सिंगे में जब दो खिलाडी बराबर की हूँ, तो लड़ाई बड़ी धुआधार होती है अगर एक खिलाडी एक मुक्का मारता है, तो दूसरा भी एक मुक्का मारता है, अगर एक पांच मुक्के मारता है, तो दूसरा भी पांच मुक्के मारता है धुआधार लड़ाई के बाद, दोनों में से एक जीतेगा और दूसरा हारेगा ये इमान का दर्जा दूम है बाद वकाद आप जीतें यहारें तुश्मन इबलीस और शेतान की खिलाफ जद जहत करते हैं लेकिन अगर दो बॉक्सर्स में से एक ने बहुत सक्त तर्वियत पाई है और उसकी सलाहियतें बहुत मुख्तलिफ हैं तो खिलाडियों के दर्वियान तुरतेहाल भी बहुत मुख्तलिफ हो जाती है शायद एक खिलाडी दस मुख्तलिफ हो जबके उसका मद्द मगाबल सिर्फ 5 ये सिर्फ एक ये दो मुख्तलिफ हो सकते हैं लेकिन जिसने ज्यादा सफ तर्बियत पाई है, वही खेल में अपने मुखालिफ पर बर्तरी पाईगा, जिसके दर उसकी महारत ज्यादा है, वो इसे आसान महसूस करेगा, और सिर्फ चंद ही मुक्के खाएगा, ये एमान का दर्जा सूम है, दर्जा सूम के साथ भी, जब दर्जा चहारम के करीब तर होते हैं, आप चंद टकरें वसूल करते हैं, ताके आप बहुत आसानी से जंग जीत सकें, कोई बात नहीं, दूसरा शक्स आपको कितनी भी मुश्किला देता है, अगर्चे आप उससे महबत नहीं करते, गमस्कम नफरत भी नहीं करते, हम कहते ह आप बड़े सक्त जरूरत मंद हैं, और गली में से एक बटवा मिलता है, अब आप तनाजा नहीं रखते, कि आपने वो मालक को वापिस करना है या नहीं, आप फितरतन उसके मालक को ढूनने की कोशिश करते हैं, ये आपका नहीं है, वो जो दर्जा दोंपर हैं, वो इसका को तलाश करेंगे, या उसे पौलीस आफिस में ले जाएंगे, क्योंकि वो उनका नहीं है, दर्जा सोम की अब्तदाई सता पर आप एक लम्हा के लिए उसे अपनी जाग पर फर्च करने की खौहिश कर सकते हैं, लेकिन आप जगीनन वापिस आ जाएंगे, ये इमान का दर ज़स्रों है, अगर आप सिर्फ एक डालर उठाते हैं, आप हकीकतां मालिक को तलाश नहीं कर सकते, तो आप उसे नेक काम पर फर्च कर सकते हैं, लेकिन अगर आप ने बड़ी रकम उठाई हैं, और उसे अपनी जाग पर फर्च करने की खौहिश चकते हैं, तो इसका फितरतर आप मालिक को तलाश करने की कोशिश करेंगे, अगर कोई आपको बताए, कि वो एक सबत को तोड़ने पर आपको एक मिलियन डालर देगा, तो भी आप वरगलाए नहीं जाएंगे, आप आस्मान की बाचाहत का तबादला एक मिलियन डालर के साथ नहीं कर सकते, अगर आप दरजसोम की बतिदा पर हैं, आप सोच सकते हैं, जिक्या मैं उसे एक मिलियन डालर बड़ी रकम है, ऌग अगर आप दरजसोम की शुरुआप में लेकिन आखिर आप उस सोच को दूर निकाल देंगे, और जंन तक दरजसोम पर हैं, सबत को मानते रहेंगे, आपके दरजici सhom में जाने के बाद जिसके आप एक एक करके जिस्मानी चीजों को निकालें और दरजसाहन पर जाने के करीब होंगे और आप मसीछ में जिन्दगी बसर करने के लिए ज्यादा आसानी मैसूस कर सकते हैं लेकिन एमान के द styles, और खूंजा पर, ऐसे लोग है जो मसीह सी जिन्दगी बसर करना आसान महसूस करते हैं वो किस किस लूग हैं? वो ऐसे हैं, जो नेक दिल रखते हैं और जिस लम्हा से वो खुदा से मिले हैं, उन्होंने खुदा के कलाम की फर्मा बरदारी शुरू कर रखी है, जो उन्होंने सुना और सीखा है, वो फैंक देते हैं, जो खुदा हमें फैंक दे को कहता है, और वो काम नहीं करते हैं, जो करने से खुदा हमें मना करता है, और व वो खुदा की मर्जी से दर्जा दोम में हैं, वो फौरण दर्जा सोम में चले जाते हैं, क्योंकि बास लोग एमान का दर्जा अवल और दोम पास करके दर्जा सोम में चले जाते हैं, जिसमें चंद महीने ये च्छे महीने लगे, या फिर बास लोगों के लिए पाँच, छे यद दस साल भी लग सकते हैं और अभी तक वो दर्ज़ादों पर रुके हुए हैं हालाँ के वो मसीही पैदा हुए थे और अब बड़े बुड़े हैं क्योंकि ये लोग दर्ज़ादों में बहुत जल्दी आए हैं वो नहीं कहते कि मसीही जिन्दगी मुश्कित है लेकिन इसके बरक्स वो इसका मज़ा लेते हैं और खुशी मैसूस करते हैं क्यों ये के बाद दीगरे खुदा की मर्जिक को समझना और उस पर अमल करना बहुत खुशी और मुसरत भरा होता है अपने आपको तलास कर लेना और गुना भरी चीज़ों को निकालना बहुत खुश्कुन और राहत बख्ष है अगर्चे वो इमान के दरज़ा अवल या दों पर है वो बहुत जल्द दरज़ा हरम रूख के दरज़ा और पांच्वे दरज़े में भी चले जाएंगे और जिसकदर आप गुनाहों के इखराज को बढ़ाएं आप खुश्कुन के साथ बहुत वाज़ तोर पर राप्ता कर सकते हैं और उसकी महबबत को बहुत गहराई से महसूस कर सकते हैं और आप अपने दिल की गहराई में रहत और खुशी से भर जाएंगे नाजरीन पहला यहना दो बाप 14 आयत का दूसरा हिस्सा कहता है जवानों मैंने तुमें इस लिए लिखा है के तुम मजबूत हो और खुदा का कलाम तुम में गाइम रहता है और तुम शरीर पर गालिब आ गए हो जवानों मैंने तुमें इस लिए लिखा है के तुम मजबूत हो यहाँ जवान उनको कहा गया है जो इमान के दर्जसों पर है अगर आप इमान के दर्जसों पर हैं खुदा का कलाम तुम में काइम रहता है और तुम शरीर पर गालिब आ गए हो। ये आपके जहन में सिर्फ मालुआत के तौर पर नहीं है, बलके कलाम आपके दिल में काइम रहता है, जिसका मतलब है, आपने बता और रूख इसकी तकमील कर ली है। खुदा का कलाम तुम में काइम रहता है और तुम शरीर पर गालिब आगए हो। आप दुश्मन इबलीस और शेतान की तमाम तदावीर पर गालिब आगए हैं। तुम आजमाईशों पर गालिब आगए हो। और तुम ने धोका नहीं खाया। तुम शरीर पर गालिब आगए हो यहाँ जवानों का एमान दर्जासों वालों की नमाइंदी करता है क्योंकि खुदा का कलाम उन में सकूनत करता है वो इसके साथ अमल कर सकते हैं और खुदा के कलाम की तलवार के साथ आप शरीर यानि इबलीस और शेतान पर गालिब आ सकते हैं इसलिए अगर आप दर्जासों पर हैं आप आजबाईश या धोके में नहीं आएंगे अगर वो आते हैं वो उनको जल दिखाल देंगे चुनाशिए आप हमेशा फता हासिल करेंगे इस तरह अगर आपके चेहरे मसलसल मुश्किलात में तारीक और परिशान हैं तो ये नहीं कहा जा सकता कि आप एमान के दर्जासों पर हैं क्या आप अभी तक दुनियावी चीजों के मतलिक परिशान हैं हमारे खुदावन ने मती की इंजील छे बाप में बताया है पहले खुदा की बादशाही और उसकी रास्तवाजी की तराश करो वो हमें बता रहा है कि ये फिक्र ना करो कि क्या खाएंगे और क्या पहनेंगे बलके दर्जादों पर आप वो इमान नहीं रखते कि आप उन चीजों के लिए परिशान हो अगर आप हकिकतन खुदा के किलाम के साथ जीने के दर्जे पर हैं आप उन चीजों के मुतालिक पर रिशान नहीं होते आप सब कुछ खुदा के हाथों में करते हैं आप जानते हैं कि खुदा आपकी दौा का यकीनी जवाब देता है आप ये भी जानते हैं कि वो आपके लिए काम करेगा अरबता आप परिशान नहीं होंगे अगर आप किसी चीज़ के मतलब परिशान हैं तो ये सिर्फ खुदा की बादशाही और रास्थबाजी है दर्जस होम पर अगर आपके जहने में परिशानी आती भी हैं तो आप जल्सी अपने खैरात को तब्दिल करेंगे और शुकर गुजारी की दौएं करने में खुदा पर वरोसा करने की कोशिश करेंगे आप खुदा की कुदरत मांगेंगे जो हर काम भलाई में करता है और बदकिसमतियों को खुशकिसमती में बदल देता है इसके इलावा अगर आप एमान के चटान या उससे उपर के दर्जे पर खड़े हैं आप खुदा के अखकाम पर अमल करते हैं चुनाशे आप एतकाद रखते हैं कि खुदा कादर मुद्दिक आपकी दौाओं को सुन रहा है क्योंकि आप नूर में रहते हैं आप अबलीज से नहीं डरते और आप एतकाद रखते हैं कि उस पर खारे बासकते हैं अगर आप तमाम मसाइल खुद हल करने की कोशिश करेंगे तो आप मैसूस कर सकते हैं कि ये मुश्किल है लेकिन अगर आप खुदा की पुदरत पर यकीन रखते हैं तो कोई चीज मुश्किल नहीं है दाओद सिर्फ एक चोटा लड़का था जब उसने जूलियत के खिलाफ जंग की लेकिन उसने किसी चीज़ का खौफ ना किया उसने इत्राफ किया और ये सारी जमाद जान ले कि खुदा तलवार ये भाले से नहीं बचाता क्योंके जंग खुदावन की है और वो तुमें हमारे हाथ में कर देगा और बहादरी के साथ जूलियत को शिकस्त दी क्योंके वो जानता था कि खुदा उसके साथ है उसने अपनी जिन्दगी के खत्रे का कोई खुदा ना रखा वो खुदा उनके काम में जुर्थ के साथ बाहर निकला पस खुदा उसके साथ था और खुदा ने उसे फता दिलाई अगर आप खुदा के कलाम में रहते हैं और अगर खुदा का कलाम आप में रहता है तो आप इस तरह इसार कर सकते हैं जैसे दाउद ने किया और खुदा की खुदर्थ के साथ फता हासल की नाजरीन जब आप लंबे अर्से तक मसी जिन्दगी गजारते हैं और तजर्वात करते हैं तो आप गालिबन कलीसियाई उन्दे हासल करते हैं आप एल्डर, सीनिर डिकन या मकामी लीडर या रूहों की लिगहबानी के लिए छोटे गल्ले के लीडर बन जाते हैं लेकिन अगर आप अरकान में लीडर बन जाते हैं आपको लंबे अर्से के लिए सिर्फ मसी जिन्दगी नहीं गुजारनी चाहिए बलके कमसकम आपको एमान के दरजह सूम पर होना चाहिए अगर आप कलांपर अमल नहीं करते और अपने इमान को ऐसा बनाने के कवल नहीं हैं जो एमान के दरजह दों पर खड़ा हो आप हकिकतलर दूसरी रुह کی रहनुमाइँ नहीं कर सकते अगर आप काफी लंबे अरसे से लीडर बनने के लिए मसीह हैं आपको कमस्कम इमान के दर्जा सूम पर होना चाहिए अगर आप दर्जा दूम पर हैं तो आप दूसरों की रहनुमाई दर्जा सूम की तरफ कैसे कर सकते हैं आपको कमसक Holм दर्जा सूम पर होना चाहिए, ताके दर्जा अफल वालों की रहनुआई, दर्जा दोम और दर्जा दोम वालों की दर्जा सूम तक कर सकें। अगर आप एक लीडर बनने के लिए काफी लंबे अरसे से मसीह हैं, तो कमस आपको डर्जह सूम पर होना चाहिए अगर आप 5 यद 2 साल मसीही रहने के पद दर्जह सूम पर हैं तो ये रफ्तार बहुत कम है 5 यद 2 साल में कम अचकम आपको रूब के दर्जह में होना चाहिए आप बहुत से पैगामाथ सुन चुके हैं और अगर आप अभी तक दर्ज़ दोम पर हैं, इसका मतलब ये है कि आप कलाम के तमाम माहनी भुला चुके हैं। आपने तवज्ज़ नहीं दी और खुदा के सामने ये कितना तकलीफ दे है। दर्ज़ दोम से दर्ज़ सोम में जाने के लिए ज्यादा वक्त नहीं लगेगा, बशर्टे के आप कोशिश करें। बेशक अगर आप लंबे अर्से तक कोशिश नहीं करतें, तो आप दर्ज़ दोम पर रुके रहेंगे, या शायद आप दर्ज़ अवल की तरफ माजूल हो सकते हैं। इस बत्तरीन मामला में आप निजाद भी नहीं पासकतें। इसलिए माकाशवा तीन बाप 15-16 आयत कहती है, मैं तेरे कामों को जानता हूँ, ये ना तू सर्द है और ना गर्म, कास के तू सर्द ये गर्म होता। पस चुके तू ना गर्म है ना सर्द, बलके नीम गर्म है, इसलिए मैं तूझे अपने मूँ से निकाल फैंकने को हूँ। बेशट जे कहने से, ना तू गर्म है ना सर्द, खुदा का ये मतलब नहीं कि आपको अपने इमान में सर्द होना चाहिए। इसका मतलब है, अगर आप इसके बारक्स इमान में सर्द हैं, तो आप सजा पाएंगे और माजूर हो जाएंगे। पहला करन्टियों में हम देखते हैं, अगर वो ऐसे गुनाह करें, जो कभी मौफ नहीं हो सकते, हम सिर्फ उने इबलीस के हवाला करते हैं। जब हम ये करते हैं, तो उन्हें एसास हो जाएगा कि वो निजात नहीं पाएंगे, और वो यकीनन मौत को देखेंगे, वो आपने दिल में कनाजा महसूस करेंगे, ताके वो तौपा करें और वापस आ जाएंगे, तब वो कमस कम बच जाएंगे, इसलिए खुदा फर्मात लेकिन इसके बरक्स नीम गर्म होना सर्द होने से बेहतर है, लेकिन हमें अपने इमान में सर्द नहीं होना चाहिए, ठीक है, लेकिन अगर आप नीम गर्म हैं और आपका इमान बढ़ने से रुक चुका है, तो आपको अपने मसला का एहसास नहीं होता, और एक खास नक्ते पर रुहुलकुद्स शायद मादूम हो जाए लेकिन अगर आप एक कलीसियाई उता रखते हैं तो आपको यकीनर अपने आपको बदलने और इमान के दर्ज़सों पर होने के लिए बेहतरीन कोशिश करने चाहिए इमान के दर्ज़सों पर होते हुए अगर आप दर्ज़सों या अवल की तरफ माजूल होते हैं खुदा आपकी तरफ से अपना मूँ फेर लेगा वो जो इमान के दर्ज़सों पर हैं जब वो गुना करते हैं तो वो तौबा कर सकते हैं और बास आ सकते हैं और उन्हें मौफी मिल जाएगी लेकर अगर वो जो इमान के दर्ज़सों पर हैं वो गुना करें तो मौफी नहीं हो सकती क्यूं? इसलिए कि वो खौई शतन ये जानते हुए गुना करते हैं कि ये गुना है वो जानते हैं कि यसु कौन है और खुदा, महबत और सब कुछ है लेकि गुनाह करने से वो यसु को दुबारा मस्लूब करते हैं बस उनके गुनाह मौफ नहीं किये जाएंगी जब वो जो इमान के दर्ज़सों पर हैं दर्ज़दों या दर्ज़ज़ अबल वालों के लिए काम करें तो खुदा उनकी तरफ से अपना मूँ फेर लेगा और उन्हें मौलिक बीमारी लग जाएंगी जब वो बीमारी की तश्कीश करते हैं तो बहुत देर हो चुकी होती है वो आफ्तों से भी महफूज नहीं है और क्यूं वो महफूज नहीं है इसलिए कि वो जब खताएं करते हैं तो उन्हें आफ्तों का सामना हो सकता है वो जो कारबार करते हैं उनका कारबार खराब हो जाएगा क्यूंके वो दर्ज़ सुम से दर्ज़ दौम पर आए हैं खुदा उनकी तरफ से अपना मूँ फेर लेता है चुनाचे उनका कारबार खराब होना शुरू हो जाता है वो अपनी दौाओं का जवाब नहीं पाते क्यूंके वो खुदा के खिलाफ गुना की दिवार रखते हैं वो दर्ज़ सुम से दर्ज़ दौम और दौम से अवल पर आए हैं और क्यूंके वो मज़ीद खुदा के सामने वफादार भी नहीं हैं वो अपने आपको दौनियावी तफरीहाद यानि शोहरत और सिर्फ पैसा की कमाई से बहलाना शुरू कर देते हैं खुदा को उनकी तरफ से अपना मूँ फिर देना है और वो मसाइल का मूँ देखना शुरू करेंगे वो अपने कारोबार में मुश्किलाथ और खानदान और बच्चों में मसाइल रखते हैं या वो जेल भी जा सकते हैं अगर खुदा उनकी हिफादत करें अगर वो खताएं भी कर लें खुदा उनकी बेहतरी के लिए काम करेगा लेकिन क्योंके खुदा उनकी तरफ से अपना मूँ फिर लेता है जब वो खता करते हैं वो महफूज नहीं है किनाचे वो तबाही का सामना करेंगे मिसाल के तौर पर अगर आप एक खता करते हैं और आपकी कार सामने से टकर खा जाती है आप महफूज नहीं रहेंगे लेकिन अगर आप हकीकतन मर्द एमान हैं अगर आप खता कर भी लें और ट्राफिक हादसा का सबब बन भी जाएं ख़दा आपकी इफाद़ करता है और आप जखमी नहीं होते अगर आपके पास करीसियाई औहदा है आपको यकीन हर मुम्किन कोशिश करनी चाहिए और खुद को बदल कर कमसकम इमान के तीसे दरज़ पर हूँ बाइलफाद लेगर अगर आप इमान के दरज़ सोंब पर है आपको उनकी निगहबानी करनी चाहिए जो दरज़ादों और अवल पर है ताकि वो भी इमान के दर्ज़ सोंब में जा सकें अब आप खुद दर्जा सौम पर होते हुए क्या आप दूसरों की रहनुमाई दर्जा सौम की तरफ कर सकते हैं? हाँ, आपको दर्जा सौम की 50 पीसद, 60 पीसद या 70 पीसद और 90 पीसद से ज्यादा तक्वील करना होगी और आपको जरूर दर्जा सौम में आने के लिए दूसरों की रहनुमाई कर सकें अगर आप हकीकतन कलाम पर अमल करने का इमान रखते हैं आप हमारे यसुद के सलीव पर कही हुए अलफाज हरकिस नहीं भूल सकते मैं प्यासा हूँ आप ये नहीं सोचते कि अपने इमान पर काइम रहना काफी है बलकि आप यसुद के फून की कीमत अदा करने के लिए दूसरों के साथ इंजील बांटेंगे और दूसरी रूहों की निगहबानी करेंगे आपको एक सेल लीडर ये छोटे ग्रूप का लीडर होना चाहिए और यसुद के दिल से दूसरी रूहों की निगहबानी करनी चाहिए पहला पतरस पांच बाब दो सी तीन आज कहती है कि खुदा के उस गल्ले की निगहबानी करो यो तुम में है लाचारी से निगहबानी ना करो बलके खुदा की मर्जी के मावफिक खुशी से और नाजाइज नवा के लिए नहीं बलके दिली शौक से और जो लोग तुमारे सुबुर्थ हैं उन पर हकूमत न जताओ बलके गल्ला के लिए नमूना बनो वो जो ये महबत और पारसाई के साथ करते हैं वो नमूना है जब आप खुदा के गल्ला की निगहबानी करें आपको ये रजा कराना तोर पर खुदा के लिए अपनी महबत के साथ करनी चाहिए आपको खुदगर्जी के बगए उनकी खिद्मत करनी है और खुदा के कलाम के मताबिक नमूना बना है बहुत से ऐसे बदुर्ख हैं जो मतवातर हमारे चर्च के निउसलेटर तक्सीम करते हैं क्या वो किसी के दवाओ से या किसी उजरत के लिए ऐसा करते हैं वो रराकानाना तोर पर करते हैं क्योंकि वो खुदा से प्यार करते हैं। बाद लोग जो एक लंबे अर्से से मसीही हैं कि वो चर्च की कोई जिम्मदारी नहीं ले सकते हैं। क्योंकि वो अपने गुराख के खिलाफ जद्जहद में मस्रूफ हैं और अपनी सफाई के अमल में शामिल हैं। लगी ये खुदा की नजर में दरूस्त नहीं है। जैसे खुदा हमें बताता है कि जब हम धुदा करें तो पहले उसकी वाद्जहद और रास्तवादी के betting करते हूए भी खुदा की वाद्जहद की तक्मेल के लिए सकत कोशिश करनी है। आपको सिर्फ गुना के खिलाफ जदोजहद नहीं करनी चाहिए बलके जदोजहद करते हुए आपको उसी वक्त में खुदा की बाशाही के लिए भी काम करना है। सिर्फ तब खुदा आपको गुना के खिलाफ लड़ने का फजल और कुछ देगा। अगर आप खुदा और र सेल के लीडर हैं या छोटे गुरूप के लीडर हैं या कोई और लीडर हैं आपको एमान के दर्जासों पर होना चाहिए लेकिन बाश अखाद वो जो दर्जासों पर नहीं होते सेल लीडर और छोटे गुरूप के लीडर बन जाते हैं। यह इसलिए है कि सेल में या छोट एक अच्छा शक्स चुन लेते हैं। चुनाचे बाद वकाद अगर आप दर्जसों पर ना भी हूँ, आप एक लीडर बन जाते हैं। लेकिन आप जानें कि आप अपने ग्रूप में अच्छे शक्स हैं। और आप जल्दी से दर्जसों में जा सकते हैं। जब हम कमज़ोर इमानवालों की निगहबानी करने और उनके लिए द्वा करने का अपना फर्ज निभाते हैं, तो हम अपने खुदावन और चौपान को दिल की गहराई से समझ सकते हैं। और आप बहुत जल्दी से पारसाई की तकमीज कर सकते हैं। आप खुदा के मज़़ोर के हैसियत से इस्तमाल होकर तरक्की पा सकते हैं, क्योंके वहां आपकी निगहबानी और रहनमाई करने वाले लोग थे जब आप थोड़ा इमान रखते थे। महबत का कर्फ लोटाने के अमल में आपको उस गल्ले की नेगहवानी में बरदाश्ट और महबत करने के लाइक होना चाहिए, जो एमान नहीं रखता और आपको मुश्किलात में डालता है। नाजरीन, मैंने आपको बताया था कि दर्ज़ा अफ़ल और दौम को पास करना और दर्ज़ा सूम में जाना बहुत जल्द हो सकता है। इसलिए क्योंकि आप खुदा के अलफाज ये करो ये ना करो कि फर्मा बर्दारी सिर्फ अपनी जहन को तैयार करने से कर सकते हैं। लेकिन दर्ज़ा सूम से दर्ज़ा चाहरम में जाने के लिए बहुत वक्त जगता है। तहे दिल से खुदा की मर्जी को समझने और गुनाहों को निकालने में आपको बहुत ज़्यादा दौा और वक्त की ज़रूरत है। लेकिन इसका जल्द होना भी आप पर मुनहसिर है कि आप किस कदर कोशिश करते हैं। अगर आप द्यानतदारी से इसके मुश्टाक हैं तो आप खुदा का फजल और कुवत मांगेंगे। आप जल्दी से दर्ज़ा चाहरम में जा सकते हैं। एमान के पांच दर्ज़ात में से दर्ज़ा सोम से चाहरम में जाने तक लंबा तरीन वक्त लगता है। दर्ज़ा सोम पर आपको तमाम जिस्मानी हवस खेंच कर निकालने हैं। आँखों की हवस और जिन्दगी का गुरूर और हर किसम का जूड जो आपके बदन के साथ जुड़े होते हैं। जिनको आप अप्मी पैदाईश से सीखते और तुजडर्भा करते हैं चुनाचे ये एक लमھा में नहीं हो सकता। लेकिन इसके मताबक कि आपके किस कदर दौा करते रोज़े रखते और अपने जहन को तैयार करते हैं। और इसके मताबिक कि आप उनको कैसे निकालते हैं, शायद ये मुक्तसर वक्त ले, या अगर आप इस तरह कोशिश नहीं करते हैं, तो आप दर्जसों पर ही रुके रहते हैं, चाहे आपने कितनी लंबी मसीही जिन्दगी गुजारी हो, लेकिन वो जो खुदा से प्यार करते उसके आपकाम को मानते और अपनी कोशिशों में खुदा के सामने वफदार हैं, उनके साथ यही मसला है, लेकिन क्या वो बे आरामी मैसूस करते हैं, या अपने दिल में जमा रखते हैं, क्योंकि वो लंबे अर्से के बाद भी रुख में नहीं जाते हैं, वो इमान की चट करूंगा कि कैसे आप अपने एमान की रुकावट पर गालिब आ सकते हैं, और जल्दी से रुख में जा सकते हैं, आप में से बहुत से एमान की दर्जा सोम पर हैं, जबकि आप नए एमान दाफ नहीं हैं, अगर आपने चर्च में एक साल से कम हाज़ी दी है, तो यकीना आ अपने जहन में रखना चाहिए और मौाइना करना चाहिए कि आप एमान के किस दर्जा पर हैं, क्या आप दर्जा दोम पर नहीं हैं, जबकि आपको तो दर्जा सोम या चाहरम में होना चाहिए था, आपको अपना मौाइना करना चाहिए, आपको सिर्द ये नहीं कहना चाह ये बड़ा मायूस कुन है हम ये नहीं कह सकते कि ये इमान आमाल के साथ पैवस्ता है चुनाचे आपको अपना वाइना दुर्स तरीके से करना चाहिए सिर्फ तब आपको दर्ज़ सोम पर होने और जल्दी से दर्ज़ चाहरं में जाने का अहसास होगा इमान में आपकी जिन्दगी खुशी और रहत से भरी होगी ये दर्ज़ सोम से बिलकुल मुक्तलिफ होगा ये बिलकुल नई दुनिया है इसे ऐसा होना ही चाहिए अगरचे कोई आपसे नफरत करता है और आपका बुरा करता है आप कोई तकलीफ महसूस नहीं करते बलके इसके बरक्स उसे गले लगा सकते और उससे प्यार कर सकते हैं बस आप किस कदर खुश होंगे आप इस दुनिया की किसी चीज़ के बारे परेशान नहीं होंगे आप तंदूस रहेंगे क्योंके खुश आपको हर वक्त संभालता है आपको किसी बीमारी के मुदालिक परेशान नहीं होना आजकल बहुत से लोगों को कैंसर है लेकिन आपको इस किसी चीज़ के लिए परेशान नहीं होना अगर आपको कैंसर है तो बराय मेरवानियाथ सोचे कि आपने किस किसम की मसीह जिन्दगी गुजारी है क्या आपने बुरे आमाल के जरी खुदा को मायूस तो नहीं किया आप एमान तो रखते हैं लेकिन खुदा के काम नहीं करते अगर आप मुड़कर अपनी तर्फ देखते हैं और कराम में मकंदस में अपना अक्स देखते हैं, आपको जवाब मिल जाएगा, आप उसे फरेब नहीं दे सकते, खुदा मुनसिफ है, अगर आप इमान के दर्जा चाहरम में आते हैं, गुर्बत चली जाएगी, आप अमीर हो जाएगे, खुदा आपको अमीर होने की बरकत आप शोरत भी हासिर करें गे, आप इस्तियार भी पालेंगे, जो खुदा के फर्ज़ंद, इबलीस और शैटान पर अख कुमत करने के लिए रखते हैं, आप तारीकी पर अखकुमत ध्रोफोद करने के लिए इसतियार हासिर करेंगे, आप हर वक्त कुश रहेंगे, और इमान के दर्जा चाहराम में आना कैसा बाबरकत है। आपको किसी चीज़ के लिए गम नहीं करना होगा। आपको खुदा एक कादरे मुतलिक से प्यार मिलेगा। आप अप्री दौाओं का जवाब पाएंगे। आप रुभरकतुर की आवाज सुनेंगे और रहनुआई पाएंगे। आपका कारोबार बहुत बढ़ जाएगा। आपको अपने कारोबार में बहुत से काम होंगे। और बहुत सी दीगर चीज़ें भी होंगी। मैं कुछ कोहूंगा तो बराय महरबानी फरामकार महसूस न करें। बाद मर्द अरकान मुश्किल में हैं क्योंकि वो जिनाकारी को निकालना चाहते हैं लेकिन नहीं निकाल सकते। लेकिन अगर आप दरज़े चाहर में आ जाते हैं तो बेशक आपके सामने बरहना औरत खड़ी या लेटी रहे। आप बिल्कुल जनाकारी का खयाल जो खाहिच नहीं रखते। पस आप खुदा के सामने कोई गुनाह नहीं करते। हम कहते हैं कि अगर कोई मर्द भी किसी औरत के सामने बरहना खड़ा या लेटा हो और कोई और उसे देखे तो वो भी जनाकारी का कोई जहन नहीं रखते। वो इस तरह की कोई बात नहीं सोचेगी वो महज एक औरत है और वो महज एक बरहना मर्द वहां जिनाकारी का कोई जहन नहीं होगा जुनाथ चे खुदा के सामने कोई गुनाह नहीं हुआ इसलिए वो जो इमान के दर्ज़ चाहरम पर हैं हर वक्त खुदा के साथ रापता में रहते हैं क्योंकि वो गुनाहों की कोई बीवाद नहीं रखते दर्ज़ सोम वाले उनको कैसे समझ सकते हैं जो इमान के दर्ज़ चाहरम पर हैं वो नहीं समझ सकते कि दर्ज़ चाहरम वाले किस कदर खुश हैं क्योंकि वो खुदा के सामने कोई गुनाह नहीं करते हैं आज कल बहुत से एमानदार हमेशा कहते हैं कि वो गुनाहगार हैं और आज तौबा करते हैं और अगले दिन फिर गुनाह करते हैं और दुबारा तौबा करते हैं अगर्चे वो चर्च के एल्डर और खादमीन हैं व तौबा करने की कोई जरूरत नहीं होगी। आप अपने जहन में भी अपने खैलात या अपनी आँखों से गुनाह नहीं करते। क्योंकि आप अपने दिल में कोई बदी नहीं रखते। आप खुदा के तमाम आखकामात के साथ रहेंगे। इसलिए तौबा की जरूरत ही नहीं होगी। इसलिए आप बड़ी जुरत से खुदा से मांग सकते हैं और आप हमेशा जवाबात हासिल करने के लिए इमान रखते हैं क्योंकि आप गुनाह की कोई दिवार नहीं रखते। जिस तरह पहला युहना तीन बाब में लिखा है क्योंकि तुम अपने आप पर इज़ाने वाली कोई चीज़ नहीं रखते आप खुदा से कुछ भी मांग सकते हैं और वो आपको देगा क्योंकि आप हर वक्दा के साथ राब्ता में हैं आप डरने वाली कोई चीज़ नहीं रखते चुनाचे आप हमेशा खुश रहेंगे क्योंकि आप कोई भी चीज़ ले सकते हैं अगर खुदा से मांगे तो अब मैं पेगाम का खुलासा बयान करता हूँ नाजरीन जब वो जहरील सांपों को देखते हैं तो आम लोग उन्हें नजर अंदास करते हैं और डसे नहीं जाते हैं लेकिन सांप पकड़ने वाले भागते रहीं बलकि तेज आँखों से उन तक पहुंचते और उन्हें पकड़ लेते हैं तब जहरील सांप ढर जाते हैं मैं ज्यादा पूर यकीन नहीं हूँ लेकिन लोग ये कहते हैं मैंने भी सुना था कि सांप दरसल ठीक देख नहीं सकते बहुत अरसा पहले की बात है मैंने एनिमल प्लैनेट जैसे कुछ प्रोग्राम देखे थे अलबता मुझे ठीक से याद नहीं लेकिन किसी भी तरह वो सांप पकड़ने वाले मजीद सांप चाहते हैं वो सांपों से डरते नहीं वो मजीद चाहते हैं और उन्हें पकड़ने के लिए उनके करीज जाते हैं तब वो सांप खौफजदा हो जाते हैं मैं नहीं जानता कि सांप पकड़ने वालों को देखकर ये सिर्फ महसूस करके ही डर जाते हैं बारहाल वो डर जाते हैं जब आप उन लोगों को देखते हैं वो जहीले सांपों से भी नहीं डरते जब हम अरसा पहले पहाड पर गए तो हमने हिफाज़त के लिए बूट पहने लेकिन वो लोग बूट भी नहीं पहनते वो अपने खाली हाथों से ही सांपों को पकड़ लेते हैं उस वक्त भी जब सांप हमला करने को तयार होते हैं वो नहीं डरते उनके पास सिर्फ एक छड़ी होती है बस उसी से वो सांप को दबा लेते हैं और पकड़ लेते हैं वो जो चाहें सांपों के सांपों के सांप कर सकते हैं जब एक खूनी शेर हमला करने वाला होतों आम लोग खौफ जदा हो जाएंगे लेकिन तज़रबाकार शिकारी कहेंगे मैं खुशकिसमत हूँ कि आज बड़ा खेल खेलने को हूँ क्या आप समझते हैं कि मैं ये क्यूं कह रहा हूँ दुश्मन बलीस और शेतान शेर बबर की मानन धारता फिरता है कि किसको फार खाए और उनको आजमाश में डाल कर मौत की तरफ ले जाए इसलिए इस दुनिया में तबाहियां और तकालीफ हैं और दुनियादार लोग हमेशा अपने मुस्तक्बिल के बारे परिशान रहते हैं वो मुसलसल अपना तिबी मौइना करवाते हैं और गैर मुदवक के मसाय से निवटने के लिए इंशोरिंस करवाते हैं लेकिन अगर वो उन मुश्किलात का सामना करते हैं जिनके साथ इंसानी सलाहियतों से नहीं निप्टा जा सकता तो वो तकलीफ में सिर्फ अफसोस कर सकते हैं लेकिन वो जो इमान रखते हैं वो बदकिसमती का सामना नहीं करते और जब वो आजमाईशों का सामना करते भी हैं तो खौफ नहीं खाते बलके खुदा की कुवत मांगते हैं जैसे यशुआ और कालब ने इतराफ किया कि वो हमारा माले गलीमत होंगे आप आजमाईशों को बरकत का मौका समझ सकते हैं ताके आप उन पर गालिबा सकें और दुश्मन अबलीस और शैतान को शिकस्त दे सकें याकूब चौथा बाब साथ आयत कहती है पस खुदा के ताबे हो जाओ और अबलीस का मकाबला करो तो वो तुम से भाग जाएगा जैसे कहा गया है मैं उमीद करता हूँ कि आप खुदा के कलाम के ताबे हो जाएंगे और पूरी तरह नूर में रहेंगे मैं खुदावन के नाम में उमीद करता हूँ कि आप बहादरी से इबलीस का मकाबला करेंगे और हमेशा फता पाएंगे ताके आप वो रोहानी जंग्जू बन जाएं जो खुदा को जलाल देते हैं और बहुत सी रूहों को खुदा की तरफ लाते हैं आमीन बिमारों के लिए दूआ मैं उन सब लोगों के लिए दूआ करूँगा जो बिमार हैं आप अपने बतन के उस हिस्सा पर अपना हाथ रख लें जहां पर बिमारी है और इस दूआ से इस्तफादा कीजिए अगर आप बिमार नहीं हैं लेकिन अपनी दिली मुरादें पाना चाहते हैं तो अपना हाथ अपने सीने पर रख लीजिए खुदा का जिन्दा किलाम वक्त और फासले की क्यूद से आज़ाद है और आपके इमान के मताबिक आपके लिए काम करेगा आप जहां कहीं भी हों अगर इमान के साथ इस दूआ को कुबूल करेंगे तो आप खुदा की कुद्रत के हैरान कुन काम देखेंगे हालिलूया खादर मुतलिक खुदा तू जो महबबत है अपने बच्चों पर अपने हाथ को रख और तमाम जीसियन देखने वालों पर भी जो इमान से इस दूआ को टीवी के जरीया कुबूल करते हैं अपना हाथ इन पर रख और अपने अजीब काम जो वक्त और फासले की कयूद से आजाद हैं इन तमाम लोगं की जिन्दगियों में दिखा जो दुनिया के किसी भी कौने में हैं उनको ऐसा इमान अता फर्मा जिसके वसीला से उनके तमाम शुको को शुभात खत्म हो जाए इनकी जिन्दगी से तमाम दुख और मुश्किलात जाती रहें रूहल कुद्स की आग से जला कर और येसु के पाक खुन के वसीला से धो कर पाक कर दें सर से लेकर पाउं तक सारे जिसम में हुदा की अजीम तखलीकी कुवत आशकार हो मैं खुदावंद येसु मसी के नाम से दुश्मन इब्लीस और शैतान तमाम बिमारियों जरासीमों और कमजोरियों को हुक्म देता हूं कि इन बदनों से अलग हो जाएं तमाम चूद की बिमारियां जाती रहें हर वो बिमारी जुला इलाज है और नई द्रियाफ्त शुदा बिमारियां रुहल कुद्स की आग से जल कर भस्म हो जाएं आप बिमारी से पाक होकर जोर पाएं मेदे का कैंसर, फेपड़ों का कैंसर, रहम का कैंसर, जिल्द का कैंसर, आंतों का कैंसर, एज, लुकीमिया, जहनी अमराज, दिल का आरज़ा, फेपड़ों की बिमारियां, हर किसम के जनाना अमराज, बलंद फशार खून, शूगर, जिल्दी अमराज, हर किसम की सोजन जा तक्रादा होने वाली हर जिसमानी तक्लीफ येस्व के नाम में जाती रहे। बीमारी के वज़ा से थकान, नजला, जुकाम और गिलर जैसे बीमारियां रुह-लकुज की आग से जलकर भस्म हो जाएं। मिर्गी, जहनी माजूरी, जहनी दुबाओ और तमाम जहनी बीमारियां येस्व मसी के नाम से जाती रहें। नजर की कमजोरी जाती रहे, बहरे सुनना शुरू कर दें, अंधे बिनाई हासिल करें और गूंगे लोग बोलना शुरू कर दें। खुदाबाब बांच खवातीन को उलाद की बरकत अता फर्मा, तूटी हडियों को जोड़ दे और जिस्म के तमाम जले हुए हिस्से मुकमल तोर पर शिफाजाब हो जाएं। नशा के लारत में गिरिफतार लोगों को रूहल कुल्स की आग के वसीला से पाक और साफ कर दें। जिस्म के तमाम मुर्दा खुल्ये जिन्दा हो जाएं। तमाम तारीकी जाती रहें और इबलीस की कुवतें निकल जाएं। मैं येस्व मसी के नाम से हुक्म देता हूं कि दुश्मन, इबलीस, शैतान और हवा की अमलदारी का हाकें अपना कब्जा छोड़ दें और उनके तमाम कासिद भी येस्व मसी के गादिर नाम में निकल जाएं। तारीकी की नापाक, धोका देने वाली और गुमरह कर देने वाली कुवतें येस्व के नाम में दूर हो जाएं। बे-इमानी और ना-इनसाफी की बद्रूहें जाती रहें। तमाम तारीकी जाती रहें। तेरा नूर चमके, गुदाबाब इनकी रूहों को भी इनके जिस्म के साथ मजबूत फर्मा, इनको कुवत दे कि ये तुछ को पकार सकें, इनको कुवत दे कि ये अपने गुनाहों को तर्क कर सकें, इनकी जाने इस दुनिया में राहत पाएं और इनकी जिन्दगियां प्रेगाम को सुनकर तुबूल करें, और नजात हासिल करें, इनके खांदानों को हर किस्म के हादसात और तबाहियों से महफूज रख, और इनको बरकर दे कि वो एक खुशहाल जिन्दगी बसर करें, एए खुदा, अपने फर्जंदों को घरों और कारोबार के जगह पर, रुहल कुद्स की आदशी बाड में महफूज रखना, और तेरी आँखें जो आग के शोला की माने थैं, इनको देखती रहें, इनका बाहर जाना और अंदर आना मुबारक हो, इन्हें बरकर दे ताकि ये लोगों को कर्ज दें, लिकिन किसी से कभी कर्ज ना लें, इन्हें सौंपा है, हर चर्च में एक इनकलाब बर्पा कर दे, अपने बच्चों की रहनुमाई कर, ताकि वो तुझे जलाल दें, जो भी काम वो करें, अपने अजाइब का जुहूर फर्मा ताकि वो अपने लबों से तेरी गवाही दें, कि वो तुझ से मिले हैं, और तु उनकी दूाओं को कुबूल करता है, खुदा बाप मैं तेरा शुक्री अदा करता हूँ, और सिर्फ तुझे ही सारा जलाल देता हूँ, मैं खुदावन ये सुमसी के नाम में ये दूा करता हूँ, आमीन करता हूँ, आमीन